प्रत्येक विद्यार्थी की लाइफ में परीक्षा का महत्व बहुत अधिक होता है, फिर चाहे परीक्षा कोई भी क्यों ना हो, लेकिन परीक्षा का महत्व उस वक्त और भी ज़्यादा बढ़ जाता है जब ये परीक्षा हमारे करियर से, हमारे जीवन से जुड़ी हो, हमारी रोजी रोटी से जुड़ी हो, हमारे सपनों से और हमारे इमोशन से, अरमानों से जुड़ी हो। ऐसे में कई स्टूडेंट्स एग्ज़ाम से पहले काफ़ी स्ट्रेस ले लेते हैं और घबरा जाते हैं। और इसी घबराहट को दूर करने के लिए दोस्तों आज मैं आपके बीच में उपस्थित हुआ हूं और चाहता हूं कि कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करूं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुभाष और आप देख रहे हैं Hindi sahitya warta. दोस्तों आप सब लोग जानते हैं, आप एच पी एस एस सी जो Lt commission 2020 की तैयारियों में इतने दिन से जुटे थे और बहुत बेहतरीन तैयारियां आपकी होंगी ये उम्मीद करता हूं। आज मैं आपके सामने आपको कोई चीज़ नई लेकर नहीं आया हूं, ना मैं आपको कुछ चीज़ें पढ़ाने जा रहा हूं, क्योंकि कहा जाता है there must be rest before test. तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। इसमें मैं आपको बता रहा हूं कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें परीक्षा से पहले फोकस करनी चाहिए। सबसे बड़ी चीज़ कि बहुत ज़्यादा नया समझने की कोशिश न करें। हम क्या कर देते हैं कि जब परीक्षा आने वाली होती है या परीक्षा नज़दीक होती है तो हम बहुत सारी किताबें इधर उधर इकट्ठे करने लग जाते हैं और उन टॉपिक्स को भी देखने लग जाते हैं जो टॉपिक्स हमने कभी परीक्षा से पहले छुए तक नहीं होते हैं। तो ऐसे में अगर हम उन्हीं टॉपिक्स को देखने की कोशिश करेंगे तो जो चीज़ हमने पहले से याद रखी है, जो चीज़ हमने अच्छे तरीके से समझी है, हम नर्वसनेस में उसको भी क्या कर देंगे, भूल जाएंगे। तो इसलिए ज़्यादा समझना और ज़्यादा जानने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। जो चीज़ हमने समझ ली है, जो चीज़ हमने अभी तक कर ली है, बस उस पर ही फोकस करने की ज़रूरत है। अपनी स्ट्रेंथ पे ही हमेशा काम करना चाहिए परीक्षा से पहले। सबसे बड़ी बात यही है Lt commission का एग्ज़ाम देने से पहले कि एक्स्ट्रा ना सोचें, जो चीज़ें आपने की हैं बस उन पर ही फोकस रखें। इसके बाद दूसरी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो है कि खुद की तुलना दूसरों से कभी भी ना करें, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपनी नज़र में ही क्या एक तरीके से गिर जाते हैं। आपने सुना होगा never compare yourself with anyone, है ना। If you can do so you are insulting yourself. अगर आप खुद की तुलना किसी दूसरे से कर रहे हैं तो आप वास्तव में अपनी ही इंसल्ट कर रहे हैं और इस चीज़ को कभी भी अपने पास नहीं आने देना है। देखिए ऐसा करने से क्या हो जाता है कि हम अपने बारे में ना सोचते हुए दूसरों के बारे में सोचने लग जाते हैं कि यार ये मेरा दोस्त है, इसके नंबर मुझसे ज़्यादा आ जाएंगे तो ये नौकरी में लग जाएगा और इसका जीवन खुशहाल हो जाएगा, मैं पीछे रह जाऊंगा। और इस तरीके से जो सेल्फ आपका मोरल होता है वो डाउन हो जाता है। तो मोरल डाउन नहीं रखना है, खुद की तुलना कभी भी किसी से नहीं करनी है। आप अपनी नज़र में क्या है, नायाब हैं। जो चीज़ आपको आती है वो किसी दूसरे को नहीं आती, जो दूसरों के आती है शायद आपको आती भी होगी या नहीं भी आती होगी, कोई बात नहीं। लेकिन हर एक विद्यार्थी, हर एक स्टूडेंट और हर एक व्यक्ति का अपना एक ऑरा होता है, अपना एक उस, उसका सोचने का नज़रिया होता है। तो बस उस नज़रिए पे काम कीजिए। आप जो भी हैं आप लाजवाब हैं, इसी सोच के हमेशा आगे बढ़ना चाहिए।
नेक्स्ट देखिए कि परिणाम के बारे में पहले से न सोचें। तो ये सबसे बड़ा रोग होता है कि क्या कहेंगे लोग अगर मेरा अभी भी नहीं हुआ। ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचना है। परिणाम जो भी होगा वो बेहतरीन होगा। ऐसा नहीं है कि आपकी परीक्षा कल है, आप अभी से सोचने लग गए कि मेरा एग्ज़ाम कैसा होगा। बिल्कुल रिलैक्स रहना है। जो भी परीक्षा होगी, जो भी एग्ज़ाम होगा, उसका परिणाम जो है वो बाद की बात है। पहले आप सिंपली फोकस करो अपने ऊपर, अपने काम के ऊपर, बस यही चीज़ करनी है। और इसके अलावा परीक्षा से पहले ज़्यादा किताबों को भी नहीं छूना है, क्योंकि अब वो समय है जब खुद को टाइम देने की ज़रूरत है, बिल्कुल रिलैक्स रहने की, कि काम रहने की, है ना। जितना ज़्यादा शांत रखेंगे मन को उतना बढ़िया हमारे लिए होने जा रहा है। तो इसलिए रिज़ल्ट के बारे में पहले बिल्कुल भी ना सोचें। रिज़ल्ट जो है वो परीक्षा के बाद की बात है, उसको उसके बाद ही सोचना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण जो चीज़ है, देखिए मैंने पहले भी कहा आपको कि calmness and positivity are key to success. अगर कोई भी व्यक्ति शांत है, सकारात्मक है, तो वो क्या है, वही सक्सेस है। इसलिए परीक्षा से पहले ये दो चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण होती हैं। परीक्षा से पहले बिल्कुल भी उतावलापन ना दिखाएं। अगर आप वो चीज़ करने जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप बैकफुट पे आ सकते हैं। तो बिल्कुल शांत रहिए, फोकस्ड रहिए, जो चीज़ें आपने पढ़ ली हैं उनके ऊपर ध्यान लगाइए। निश्चित तौर पर आपकी जो परीक्षा है वो सही होने जा रही है। ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ बातचीत में समय ना बिताएं, क्योंकि उससे भी कई बार ऐसा हो जाता है कि हमें इंटरनली ऐसा लग जाता है, कई बार हमारे मन में अनायास ही वो चीज़ आ जाती है, यार इसने ये चीज़ भी पढ़ी है, अच्छा मेरे से ये चीज़ छूट गई, तो ऑटोमेटिकली हम किताबों को पकड़ना शुरू कर देते हैं। तो बिल्कुल कूल रहें, काम रहें, बिल्कुल शांत मन से रहें और सकारात्मक रहें कि जो भी होगा अब वो परीक्षा में ही देखा जाएगा। अब जो है ज़्यादा भाग दौड़ करने की ज़रूरत नहीं है। जितना भागना था वो आप भाग चुके हैं, अब रिलैक्स रहना है, क्योंकि परीक्षा से पहले हम जितना शांत रहेंगे, जितना हम खुद को हम फ्री रखेंगे, स्ट्रेस फ्री, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो इसलिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, कामनेस और पॉजिटिविटी। आखिर में जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, देखिए ये कोई आखिरी परीक्षा नहीं है। हालांकि मैंने पहले कहा कि परीक्षा जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमारे करियर से, हमारे इमोशन से, हमारे पेरेंट्स से और हमारे सोसाइटी से जुड़ी है। तो इसके लिए हमें स्ट्रेस तो होगा, लेकिन वो स्ट्रेस हमने कैसे झेलना है वो चीज़ें मैंने आपको बता दी है। अब बात ये आती है, क्या ये हमारी आखिरी परीक्षा है? अगर हमसे ये पास नहीं भी हुई तो क्या हम फिर छोड़ देंगे? परीक्षा कोई भी आखिरी नहीं होती है। ये परीक्षा हमने पास भी कर ली तो आखिर में हमने ज़िंदगी की जो परीक्षा है उसको भी तो देना है। तो इसलिए अगर यही परीक्षा के बारे में हम बहुत ज़्यादा सोचने लग जाएंगे तो वो क्या हो जाएगा, हमारे साथ एक तरीके से गलत चीज़ हो जाएगी, ठीक है ना।
परीक्षाएं होती रहती हैं, कम अगर आपने तैयारियां की हैं तो भी कोई बात नहीं, बस अपनी स्ट्रेंथ पे ही काम करना चाहिए। तो ये कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें हैं दोस्तों जो Lt commission से पहले मैं आप सब लोगों के बीच शेयर करना चाहता था कि परीक्षा से पहले नर्वस कभी ना हो, स्ट्रेस फ्री रहें, मुस्कुराते रहें, हंसते रहें। और फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो कल की परीक्षा के लिए आप सब लोगों को wish you all the very best. I hope सब लोगों की परीक्षा अच्छे से होगी और मिलेंगे कल शाम को एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।